हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, सुप्रभात सबको, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? I hope सब स्टूडेंट अच्छे हैं। यहाँ पे स्वागत है आपके हमारे छोटे से और प्यारे से channel third law of Newton's में। जी हाँ, आप सभी स्टूडेंट के लिए मैं यहाँ पे एक छोटी सी रिक्वेस्ट ये करना चाहता हूँ कि आप इलेवेंथ स्टैंडर्ड से लेके चाहे वो हायर एजुकेशन का अगर कोई भी यहाँ पे स्टूडेंट ये हमारी वीडियो ये लेक्चर अगर देख रहा है तो उनको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखना चाहिए। क्यों ऐसा मैं बोल रहा हूं यहाँ पे, इसलिए क्योंकि आपको यहाँ पे इन लेक्चर के अंदर ए टू जेड यहाँ पे कॉन्सेप्ट आपको मिल जाएंगे, बिल्कुल बेसिक लेवल से लेके एक हायर लेवल तक के स्टूडेंट के लिए जो भी कंपटीशन एग्जाम की यहाँ पे तैयारी कर रहा है, या कोई अगर इलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, बीएससी, एमएससी, किसी भी स्टैंडर्ड के अंदर अगर कोई स्टूडेंट है तो वो भी इस लेक्चर को देख सकता है, इजीली देख सकता है। ए टू जेड यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे अच्छे से बारीकी से यहाँ पे आपको समझाए गए हैं और अच्छे से आपको समझ में भी आएंगे। ओके स्टूडेंट्स, इसके अलावा अगर किसी भी स्टूडेंट की कोई क्वारी रहती है, कोई question रहता है, तो वो हमें कमेंट बॉक्स में, चैट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ओके स्टूडेंट्स, इसलिए मैं आपको बोलता हूं कि स्टार्टिंग से लेकर एंड तक इन वीडियो को जरूर देखा करो, आपको हर लेवल के यहाँ पे कॉन्सेप्ट देखने को मिल जाएंगे। और एग्जाम के अंदर आपके कंपटीशन एग्जाम की कोई भी अगर स्टूडेंट यहाँ पे तैयारी कर रहा है और वो इन वीडियो को मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि क्या है कि आपके जो कॉन्सेप्ट हैं वो सबसे पहले तैयार करने बहुत जरूरी हैं। जी हाँ, कॉन्सेप्ट के ऊपर सबसे ज्यादा पकड़ होनी बहुत ज्यादा जरूरी है कंपटीशन एग्जाम के जो स्टूडेंट हैं यहाँ पे जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए। इसलिए इन वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखा करो। और इसके अलावा यहां से एक भी question बाहर नहीं जाने वाला है, डेफिनेटली यहां से question बनेंगे ही बनेंगे, क्योंकि यहां से क्या है कि अपने ए टू जेड यानी कि हर लेवल के जो question है वो अपने यहाँ पे डिस्कस कर, कर रहे हैं, हर टाइप के यहाँ पे जो question अपने यहाँ पे डिस्कशन कर रहे हैं। ओके स्टूडेंट्स, I hope इतना आपके समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं आज का लेक्चर अपने स्टार्ट करते हैं Chemical Kinetics का। ओके स्टूडेंट्स, चलिएगा चलिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे देखिएगा सभी, यहाँ पे अपने डिस्कशन करने वाले हैं मेथड्स के बारे में। जी हाँ, किसी भी रिएक्शन हो, किसी भी टाइप की कोई भी रिएक्शन हो, उन रिएक्शन के लिए यहाँ पे क्या ऑर्डर होना चाहिए, कौन से ऑर्डर की जो रिएक्शन है होनी चाहिए, जीरो ऑर्डर की रिएक्शन है या फर्स्ट ऑर्डर की है या सेकंड ऑर्डर की है या एंथ ऑर्डर की यहाँ पे रिएक्शन है। किसी भी ऑर्डर की यहाँ पे कोई भी रिएक्शन अगर है तो वो अपने यहाँ पे इन मेथड के थ्रू इजीली डिसाइड कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे देखिएगा सबसे पहले Half life method के बारे में अपने यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले अपने यहाँ पे Half life method के बारे में बताएंगे।
इसके बाद में देखिएगा ग्राफिकल मेथड, इसके थ्रू अपने किस प्रकार से ऑर्डर डिसाइड कर सकते हैं वो भी देखना आप यहाँ पे। इसके अलावा यहाँ पे देखिएगा इंटीग्रेटेड Rate Law method, या यहाँ पे अपने यूज करेंगे हिट एंड ट्रायल मेथड का। ओके, लास्ट देखिएगा यहाँ पे इनिशियल रेट मेथड, ये आपको मैंने यहाँ पे प्रीवियस वाली जो वीडियोस हैं, यानी कि प्रीवियस वाली जो वीडियो है पहले अपने इसके बारे में डिटेल से स्टडी कर चुके हैं, काफी सारे जो question है वो भी हमने वहां पे किए हैं। ओके, तो आज का जो अपने लेक्चर है अपने स्टार्ट करते हैं सबसे पहले Half life method के बारे में, उसके बाद में ग्राफिकल और उसके बाद में यहाँ पे इंटीग्रेटेड Rate Law के बारे में। ठीक है स्टूडेंट्स, ऑर्डर अपने को डिसाइड करना है कि कौन से ऑर्डर की यहाँ पे रिएक्शन हो रही है। ओके, चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर को। चलिएगा स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं यहाँ पे सबसे पहले Half life method के बारे में स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट बताएंगे कि Half life से यहाँ पे मतलब क्या होता है, इस Half life से यहाँ पे क्या मतलब होता है, बताइएगा सभी। सबसे पहले सोचिएगा, सबसे पहले आपको मैंने ऑलरेडी यहाँ पे प्रीवियस वाली वीडियोस के अंदर डिस्कशन कर दिया है कि Half life जो होता है कि ऐसी कोई रिएक्शन जो कि यहाँ पे 50% कंप्लीट हो जाती है। जी हाँ, ऐसी कोई रिएक्शन जो कि यहाँ पे 50% क्या है कंप्लीट हो जाती है, तो ऐसी रिएक्शन को अपने क्या बोलते हैं, टी हाफ। इसको अपने टी हाफ से भी डिनोट करते हैं, यानी कि Half life बोलते हैं इसको। ओके स्टूडेंट्स, अब मेरे को ये बताइएगा फॉर zero order reaction के लिए जो टी हाफ है वो क्या आना चाहिए, सबको पता होना चाहिए इसके बारे में, क्योंकि ऑलरेडी इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। अब अपने क्या है कि डायरेक्ट अपने हाई लेवल के जो question है अपने उस पर चल रहे हैं, इसलिए आपको अब तो ये चीजें आनी चाहिए। तो zero order reaction के लिए जो टी हाफ क्या होता है, ए नोट बाई क्या होता है, टू के। First order reaction के लिए जो टी हाफ अपने पढ़ते हैं वो क्या पढ़ते हैं, zero point six nine three upon में के, ये लीजिएगा। और सेकंड order reaction या काइनेटिक्स के लिए जो अपने टी हाफ लिखते हैं, क्या आपने निकाला था, वन अपॉन में के ए नोट, ये लीजिएगा स्टूडेंट्स। और इन सबका मैंने आपको एक कॉमन फॉर्मूला ये बताया था कि जो टी हाफ होता है वह डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होता है, यहाँ पे ए नोट के पावर वन माइनस एन के, और एन यहाँ पे क्या होता है, order of reaction.
ओके स्टूडेंट्स, I hope इतना आप समझ गए होंगे। यहां पे देखिएगा, मैं फिर से एक्सप्लेन कर देता हूं कि जो अपने जो Half life होती है वो क्या होती है कि ऐसी कोई रिएक्शन जो कि क्या होती है 50% कंप्लीट हो जाती है, तो उनको अपने यहाँ पे क्या बोलते हैं, Half life बोलते हैं। तो इसके लिए देखिएगा कि Half life method का मतलब यहाँ पे क्या हो गया कि ऐसी कोई रिएक्शन जो कि क्या है कि 50% कंप्लीट हो रही है, ठीक है, और उनके अंदर जो ऑर्डर है अपने किस प्रकार से यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं वो यहाँ पे अपने समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिएगा सबसे पहले zero order reaction के लिए जो अपने टी हाफ पढ़ते हैं वो क्या पढ़ते हैं, ए नॉट बाई टू के। इसके अलावा फर्स्ट ऑर्डर के लिए अपने टी हाफ क्या पढ़ते हैं, zero point six nine three upon में के। सेकेंड ऑर्डर के लिए जो टी हाफ क्या आता है हमारे पास में वन अपॉन में के ए नॉट। इसके अलावा हमारे पास एक कॉमन फॉर्मूला बनाया था आपने, टी हाफ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होता है यहाँ पे ए नॉट के, और ए नॉट के पावर वन माइनस एन। एन यहाँ पे क्या होता है, Order of reaction. और जो ए नॉट होता है वो यहाँ पे क्या होता है, इनिशियल कंसंट्रेशन। ओके, और इसके अलावा यहाँ पे जो के होता है वो यहाँ पे क्या होता है, rate constant, rate constant. Okay students, I hope इतना आप समझ गए होंगे। अब देखिएगा यहाँ पे जो question बनते हैं वो किस प्रकार से बनते हैं, उस पर अपने डिस्कशन कर लेते हैं थोड़ा सा। अपने पहले डिस्कशन कर लेते हैं, उसके बाद में अपने डिटेल से चलते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, देखिएगा यहाँ पे आपको मैंने बताया था कि जो इनिशियल जो कंसंट्रेशन होती है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो रही है यहाँ पे, टी हाफ के। अब मेरे को एक बात बताइएगा सभी स्टूडेंट, जो इनिशियल जो कंसंट्रेशन होती है यानी कि ए नोट, अभी हमारे पास इसकी यूनिट यानी कि हमारे पास जो इनिशियल कंसंट्रेशन है वो कितने हैं, वन है। टी हाफ भी मेरे पास कितने हैं यहाँ पे, वन है, ठीक है ना। यहाँ पे डाटा कितना कितना है सबके पास में, वन वन है। अब एक बात बताइएगा, अगर इनिशियल कंसंट्रेशन हमारे पास वन ना हो के कितनी हो, टू हो जाए, जैसे कि ए वन और ए टू, इनिशियल कंसंट्रेशन हमारे पास कितने हैं, ए वन और ए टू, और जो टी हाफ है वो भी हमारे पास में क्या है कि एक ना होके यहाँ पे कितने हो जाएं, अगर दो हो जाएं, तो इस कंडीशन के अंदर अपने यहाँ पे टी वन और टी टू लिख सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, अब यहाँ पे देखिएगा question यहीं से बनना स्टार्ट होते हैं, question यहीं से बनना स्टार्ट होते हैं। अब देखते हैं इसका जो रिलेशन अपने किस प्रकार से बना सकते हैं। जो टी हाफ है अपने ऐसे लिख सकते हैं टी वन अपॉन में टी टू इक्वल टू जो टी वन है यानी कि जो टी हाफ है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल यहाँ पे ए वन के अपॉन में ए टू के की पावर वन माइनस एन।
ये आपको याद रखना है। ये हमारे पास रिलेशन आ चुका है यहाँ पे इनिशियल कंसंट्रेशन और टी हाफ के बीच का। ओके स्टूडेंट्स, आई होप आप ये वाला जो रिलेशन अच्छे से समझ गए होंगे किस प्रकार से हम निकाला है ये वाला रिलेशन। अब क्या करते हैं, इसी रिलेशन के बेस पे अपने कुछ एग्जाम्पल लेते हैं, कुछ question यहाँ पे लेते हैं, ठीक है। यहाँ से डेफिनेटली स्टूडेंट्स question बनते हैं, जी हाँ डेफिनेटली यहाँ से question बनते हैं, इसलिए क्या है कि ध्यान से question को पढ़ना और ध्यान से उनको करना। चलिएगा स्टार्ट करते हैं फर्स्ट question से। यहाँ पे देखिएगा स्टूडेंट्स, फर्स्ट question से अपने स्टार्ट कर रहे हैं, ध्यान से इसको समझना। सबसे पहले देखिएगा कि ये पूछ क्या रहा है, फाइंड Order of Reaction, कौन से ऑर्डर की जो रिएक्शन है यहाँ पे होनी चाहिए। question पढ़िएगा यहाँ पे, the half life of decomposition of a compound is 20 minute. यहाँ पे जो आपके पास में जो टी हाफ है, यानी कि जो फर्स्ट जो टी हाफ है वो कितनी दे दी यहाँ पे 20 minute. When the initial concentration of compound is double, जी हाँ आपके पास जो इनिशियल कंसंट्रेशन वो कितने हैं यहाँ पे डबल है। Half life reduce to 10 minute, half life reduce to 10 minute. अब देखिएगा यहाँ पे सबसे पहले आप यहाँ पे लिखेंगे initial concentration of A naught और टी हाफ के बारे में ही आपको यहाँ पे question में बोला गया है। यहाँ पे जो इनिशियल कंसंट्रेशन है ए वन आपके पास में कितनी है, ये क्या बोल रहा है यहाँ पे डबल बोल रहा है, यानी कि the initial concentration of compound is double. तो डबल का मतलब कुछ इस प्रकार से होता है क्या, ये देखिएगा ये जस्ट क्या हो गया इसके डबल, 1 से 2 हो रही है। अपने इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं एक्स और टू एक्स। ये बोल रहा है question के अंदर जो हमारी इनिशियल कंसंट्रेशन है वो क्या हो रही है, डबल हो रही है। तो ये क्या होगी, जस्ट इसकी डबल हो गई। अब आगे देखिएगा हमारे पास टी हाफ कितना है 20, यानी कि टी वन हमारे कितना आ गया 20, और इसके अलावा जो Half life रिड्यूस कितनी हो रही है 10 मिनट, ये हो गया हमारे पास में टी टू। और आपको मैंने यहाँ पे जो रिलेशन क्या बताया था टी वन अपॉन में टी टू, और जो टी वन जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होता है यहाँ पे इनिशियल कंसंट्रेशन की, यानी कि ए वन अपॉन में ए टू की पावर वन माइनस एन। ओके, यहाँ पे टी वन कितना हमारे पास में ट्वेंटी अपॉन में टी टू कितना हो गया हमारे पास में टेन, ए वन हमारे पास में यहाँ पे एक्स अपॉन में टू एक्स। बस इसको सोल्व कर लीजिएगा और आंसर आ जाएगा हमारे पास में वन माइनस एन। यहाँ से इसको कट किया तो कितना आ गया हमारे पास में टू, एक्स से एक्स यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा, वन बाई टू बच गया हमारे पास में। जब ये ऊपर जाएगा तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास में टू की पावर एन माइनस वन।
अब हमारे पास में इस n minus one की यहाँ पे वैल्यू कितनी आ रही है, वन। n minus one की वैल्यू कितनी है हमारे पास में, वन। तो यहाँ से n की वैल्यू इजीली निकल सकती है, ये वन, और ये जो माइनस का जो वन है उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा। ये लीजिएगा, तो n की वैल्यू हमारे पास में कितनी आ रही है, टू। इसका मतलब ये कौन से ऑर्डर की रिएक्शन हो गई, सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन। ये लीजिएगा स्टूडेंट, यहाँ पे कुछ भी नहीं किया आपको मैंने पिछले, अ, जो एग्जाम्पल के अंदर मैंने आपको अच्छे से समझा दिया था कि ये रिलेशन कहाँ से कैसे बना है। कुछ नहीं करना था, सिर्फ इन रिलेशन के अंदर ये जो डाटा हमारे पास है वो यहाँ पे सिर्फ सिंपली पुट करना था और यहाँ से ऑर्डर निकल जाएगा, यानी कि एन के जो वैल्यू है इजीली यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, I hope इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट टाइप के question पे। चलिएगा स्टूडेंट, सेकेंड टाइप का जो question है उसको समझिएगा। यहाँ पे क्या है कि सेम यहाँ पे आपको ऑर्डर निकालना है, आपको यहाँ पे कुछ डाटा आपको गिवन है और इस बार जो क्या है कि प्रेशर के अंदर है। जी हाँ, घबराना नहीं है। इस बार की जो रिएक्शन है वो किसमें, यहाँ पे गैसियस स्टेट में है, प्रेशर के अंदर यहाँ पे आपको जो डाटा है वो गिवन है, कंसंट्रेशन में नहीं है, इनिशियल कंसंट्रेशन में नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, चाहे प्रेशर में हो चाहे कंसंट्रेशन में हो, फॉर्मूला सेम लगने वाला है, प्रोसीजर सेम होने वाला है। यहाँ पे the initial pressure and corresponding half life data is show, आपको ये कुछ डाटा आपको गिवन है और इन डाटा का यूज करके आपको यहाँ पे कौन से ऑर्डर की जो रिएक्शन है वो फाइंड आउट करनी है। सोचिएगा यहाँ पे। अब देखिएगा, काफी स्टूडेंट का जो डाउट है ना वो ये रहेगा। सबसे पहले तो हमारे पास में डाटा तीन दिए हुए हैं, इसको सोल्व कैसे करें, ये तो हमने पढ़ा ही नहीं है, ये तो सर ने समझाया ही नहीं है, अगर तीन डाटा हो तो क्या करें, ऐसा ही कुछ सोच रहे हो जो फ्रेशर हैं अभी जो स्टूडेंट, और जिनको आता है तो वो हमें कमेंट बॉक्स में फटाफट इसका आंसर निकाल के दीजिएगा, ठीक है। और फॉर्मूला हमारे पास में क्या रहेगा, टी वन अपॉन में T two, A one upon में ए टू की पावर वन माइनस एन, ठीक है। इसमें तो कोई चेंज होना नहीं है, सेम रहेगा ये वाला तो, ओके। तो यहाँ पे देखिएगा वो स्टूडेंट जो कि ये सोच रहे हैं सर हमारे, हाँ ये तो हमें समझाया नहीं, तीन डाटा आपने कैसे दे दिए हैं, आपने इसको कैसे करेंगे। देखिए कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे समझने की कोशिश करना। हमारे पास क्या है कि तीन डाटा है, कोई भी आप दो डाटा रख सकते हो, कोई भी दो डाटा इसमें से ले लीजिएगा जो आपको अच्छे लगते हैं, जो आपके मनपसंद के डाटा हों, जो इजीली यहाँ से कट आउट हो जाएं, जो इजीली कैलकुलेट हो जाएं, ठीक है। कोई भी यहाँ पे दो डाटा रख लीजिएगा। सपोज कि मैं यहाँ पे इसको टी वन और इसको मैं यहाँ पे टी टू ले रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो Half life है इसको टी वन मान लिया, इसको टी टू, आप किसी को भी मान सकते हो, ठीक है, आंसर सेम आने वाला है। और इसके लिए जो हमारे पास इसको ए वन नहीं लिखेंगे, अभी प्रेशर हो गया ना, पी वन और पी टू, कोई दिक्कत नहीं है, एक ही जगह पी कर दो। और कंसंट्रेशन के लिए अपने ए यूज़ करते थे और प्रेशर के लिए हम पी यूज़ कर रहे हैं।
रिजल्ट सेम आने वाला है, फॉर्मूला सेम है, डाटा रख दीजिएगा सिंपली। टी वन हमारे पास कितना है 235 अपॉन में टी टू हमारे पास कितना है 950 और पी वन हमारे पास में कितना है 66.66 और P two three, thirty three point three three. Okay, one minus N. Okay students, अब तो क्या करना है, सिंपली कैलकुलेट करना है, कट आउट कर दीजिएगा। ये पूरा पूरा कट जा रहा है, टू की पावर वन माइनस एन, पूरा का पूरा ये कट जा रहा है ये तो ठीक है ना, टू की पावर वन माइनस एन, ये नहीं कट रहा, अब दिक्कत हो गई, ये तो बिल्कुल नहीं कट रहा। अब हम क्या करें, कोई दिक्कत नहीं है, एक्सपेरिमेंट तो अपने कर नहीं रहे हैं, कर अपने क्या रहे हैं यहाँ पे कैलकुलेशन कर रहे हैं सिंपली, थ्योरेटिकल तो डाटा ही है। अरे थ्योरेटिकल तो डाटा है, जो भी थ्योरेटिकल डाटा होता है उसमें माइनर सा तो चेंज होता ही होता है। तो लगभग में इसका आंसर देख लीजिएगा कितना आता है, 235 मल्टीप्लाई 4 से इसको डिवाइड कर दीजिएगा, सॉरी मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, कितना हो जाएगा 20, चार तीन बारह दो चौदह, इसलिए एक, चार दो आठ एक नौ, कितना हो गया 940 और यह है 950। तो लगभग यानी कि वन बाई फोर्थ पे ये जा रहा है, वन बाई फोर्थ पे। और वन बाई फोर्थ को अपने क्या ऐसे लिख सकते हैं, सभी बताइएगा क्या ऐसे लिख सकते हैं, 2 की पावर 2 है, 4 हो जाएगा, माइनस है यानी कि वन बाई फोर है ये। अब देखिएगा सिंपली, अब तो कुछ करना ही नहीं है, minus two equal to one minus N, और यहां से एन की वैल्यू निकाल लीजिएगा, कितना है प्लस का 1 और ये माइनस को 2 है तो उधर जाएगा तो ये प्लस का 2 हो जाएगा, और एन is equal to कितना आ गया 3, यानी कि ये थर्ड order reaction हो जाएगी। ये लीजिएगा स्टूडेंट, हम्म सही है। I hope ये वाला जो question है, इस टाइप का जो पैटर्न है आपको समझ में आया होगा। यहां पे सिर्फ चेंज ये किया था कि इस कंसंट्रेशन की जगह पे आपको इस बार प्रेशर के टर्म में आपको question दे दिया, ठीक है। सिंपली फॉर्मूला वही लगना था, कॉन्सेप्ट वही था, ठीक है, उसी प्रोसेस के बेस पे आपको यहां से ऑर्डर निकालना था। कितना आ गया थर्ड ऑर्डर। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आ गया सबको? अगर समझ में आता है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि सर हमें समझ में आ गया है। चलते हैं थर्ड टाइप के question पे। यहां पे देखिएगा स्टूडेंट, सभी देखेंगे। एक चीज और बता देता हूं, जब भी आप ना question को सोल्व करो, जब भी आप question करने बैठो ना, तो आप ना कॉपी पेन जरूर उठाया करो। इस ऐसे नहीं है कि सामने जैसे वीडियो चल रही है और वीडियो की तरफ अपने ठीक है सर समझा रहे हैं, अपने भी समझ रहे हैं साथ साथ में, ऐसा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। कोई भी अगर न्यूमेरिकल पार्ट का कोई भी question आता है ठीक है, तो उसको कॉपी पेन में एक बार लिखिएगा और खुद से एक बार सोल्व करने की कोशिश कीजिएगा, हमसे पहले सोल्व करने की कोशिश कीजिएगा। अगर आपको एग्ज़ाम क्रैक करना है, अगर आपको अच्छे से जो कॉन्सेप्ट हैं क्लियर करने हैं, तो आपको ये सब कुछ करना पड़ेगा। ठीक है, चलिएगा अपने question पे चलते हैं। बहुत ही शानदार question है, question नंबर थर्ड। यहाँ पे हमारे पास में क्या है कि इनिशियल प्रेशर किलो पास्कल में यहाँ पे दे रखा है और टी हाफ के सेम वो डाटा दे रखे हैं। यहाँ पे तीन डाटा दे रखे हैं, तीन यहाँ पे प्रेशर दे रखे हैं। ठीक है, अब मेरे को एक बात बताइएगा, सेम में आपको यहाँ पे Order of Reaction निकालना है, Order of Reaction निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं सभी स्टूडेंट। ट्राई कीजिएगा, वीडियो को पॉज करके सभी स्टूडेंट ट्राई कीजिएगा फटाफट, इसका आंसर हमें बता बताइएगा सभी। चलिएगा same procedure, T one upon में T two equal to A one upon में, अच्छा प्रेशर में है कोई दिक्कत नहीं, पी वन अपॉन में टी पी टू और वन माइनस में एन, ये लीजिएगा। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट कैलकुलेशन करना स्टार्ट कर दिया होगा, आंसर भी निकाल दिया होगा, बहुत अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है। अब मैं एक सिंपल सी ट्रिक बता दूं इसकी, कौन-कौन स्टूडेंट जानना चाहता है इसकी सिंपल सी ट्रिक, सिंपल सी ट्रिक कौन-कौन जानना चाहता है तो हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि सर हम जानना चाहते हैं। हैंड राइज कीजिएगा सभी स्टूडेंट्स। यहां पे देखिएगा, जब भी आपको Half life, जब भी आपको Half life, ध्यान से सुनिएगा, फिर से रिपीट कर रहा हूं, फिर से बोल रहा हूं, जब भी Half life सेम हो, जब भी Half life सेम हो या बोल सकते हैं अपने कांस्टेंट हो, तो आंख बंद करके कुछ इस प्रकार से दोनों आंखों को बंद किया और यहां पे इसका आंसर निकाल दीजिएगा, फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक या first order reaction, ये लीजिएगा। जब भी Half life सेम हो, जब भी Half life कांस्टेंट आ जाए, तो आप यहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर अपनी दोनों आंखों को यहाँ पे दोनों आईज को क्लोज करके फर्स्ट ऑर्डर को टिक कीजिएगा, फर्स्ट ऑर्डर निकाल दीजिएगा। अब वो स्टूडेंट जो कि ये जानना चाहते हैं कि इसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या होना चाहिए, वो भी मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिएगा, टी वन हमारे पे, हमारे पास में कौन कौन सा लिया है, 84, ये हमने यहाँ पे टी वन लिया और ये हमने टी टू लिया, ये हमने पी वन लिया, इसके सामने ये हमने पी टू लिया। टी वन हमारे पास 84, ये भी हमारे पास 80 42।
P one हमारे पास में सेवन हंड्रेड और पी टू एक सौ चार, वन माइनस एन। इसको कट आउट करो तो कितना है हमारे पास में वन, वन माइनस एन, यहाँ पे कितना आया वन आया। अब ये जो वन है वो कैसे आ सकता है वो समझिएगा, ये वन कैसे आ सकता है, इस वन माइनस एन जो है इसकी जो वैल्यू है यहाँ पे मैं ऐसा क्या पुट करूं, one minus N equal to यहाँ पे क्या पुट करूं कि वन आ जाए। यहाँ पे मैंने जीरो पुट किया तो एन इक्वल टू कितना आ जाएगा वन। सिंपली यहाँ पे कितना हो जाएगा ये first order reaction, first order, बस सिंपली इस प्रकार से आप भी निकाल सकते हैं, कोई रॉकेट साइंस नहीं, बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। यहाँ पे इस वन माइनस एन है इसको मैं किसके इक्वल रखूं कि ये वन आ जाए, तो यहाँ पे जीरो के इक्वल रखने पे यहाँ पे एन कितना आ रहा है वन, यानी कि ये क्या हो जाएगा फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स हो जाएगी। सिंपली आपको अगर ट्रिक से समझना है तो इस प्रकार से कांस्टेंट अगर वैल्यू आ रही है Half life की तो आंख बंद करके फर्स्ट ऑर्डर पे टिक कर दीजिएगा, और कॉन्सेप्ट इसका ये वाला है। ओके स्टूडेंट्स, आज अपने इतना ही, और नेक्स्ट जो वीडियो आएगी उस पर हम जो भी question लेंगे वो लेंगे ग्राफिकल मेथड से, किस प्रकार से ऑर्डर निकाल सकते हैं। अगर आज का ये वीडियो, आज का ये लेक्चर छोटा ज़रूर है, लेकिन जो कॉन्सेप्ट है ना इसके, यहाँ से मान के चलिएगा एक question पक्का बन जाएगा। इसलिए क्या है कि उन इनके जितने भी अभी अपने जैसे तीन जो question किए हैं इनको अच्छे से कर लेना, ठीक है, इन कॉन्सेप्ट को अच्छे से कर लेना। और जितने भी यहाँ पे फॉर्मूले आपको लिखवाए जाते हैं, बताए जाते हैं, वो एक आप खुद से नोट्स बनाइएगा। जी हाँ, खुद से नोट्स बनाइएगा, खुद के नोट्स बेस्ट होते हैं, एग्जाम टाइम के अंदर काफ़ी हेल्पफुल होते हैं आपके ये जो notes. Okay students, I hope आज का लेक्चर आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगता है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा अगर किसी भी स्टूडेंट का कोई question हो, कोई अलग से कोई क्वेरी हो, कुछ question पूछना हो तो हमसे कमेंट बॉक्स में या चैट बॉक्स में जाके पूछ सकता है। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।